आजर कते हैं अजर प्रेना था हल्लोवडैकन मेरा नाम फारूक यूशफ good अध्य आइल्स की एक नहीं वीडियो के साथ आपके साथ आजर हाजिरू हूं और आज की हमारी वीडियो है आइल्स क्यूकरद के उपर आइल्स और सेपिंग में Qcard के उपर ये वीडियो है Because Qcard के maximum bands हैं और Qcard के band ही decide करते हैं कि आपके speaking में कितने अच्छे bands आने वाले हैं तो मुझे बहुत सरे students ने इसके उपर questions पूछे तो हमें लगा कि इसके उपर भी आपके लिए एक वीडियो होनी चाहिए IELTS Qcard Qcard मैं सब students को ये हमेशा suggest करता हूँ Be careful उसको अच्छा सा prepare करके जाएए अच्छी preparation के लिए different चीजे हैं लेकिन students unfortunately मेरे tips को follow नहीं करते तो Qcard जैसे ही आप examination room में यानि अपने speaking test के लिए अपने examiner के सामने गए तो वो कुछ introductory question वो 3 से 4 या 5 हो सकते हैं वो आप से पूछेगा और उसके बाद Qcard के लिए आपके सामने एक Qcard रख देगा जिसके लिए आपके बस एक मिनट होता है सोचने के लिए और दो मिनट आपने उसके ओपर बोलना होता है साथ आपको notes लेने के लिए एक pencil और एक cards भी आपका examiner दे देता है आप मेरी tips को follow करेंगे तो definitely you will score 8 or 8.5 band in your speaking test लेकिन करना क्या है आपको let's talk about IELTS Qcard IELTS speaking Qcard देखिए जो ही आपका examiner आपके सामने आपका Qcard रखता है पहले तो उस Qcard को तसलिए से पढ़ लीजिए मैं आपके सामने भी एक Qcard show करूँगा और उसको बताऊँगा कि आपने उसको कैसे पढ़ना है कैसे वो important है उसके बाद अपने जब notes लेने शुरू करें तो आपने notes कैसे लेने हैं ये भी मैं आपको बताए देता हूँ आपका Qcard है ये IELTS की book 11 cameras की उसमें से मैं ये Qcard test 4 speaking test उसमें से ले रहा हूँ आपके सामरी यहां screen पर भी show हो रहा है आपका Qcard है describe a TV documentary you watched that was particularly interesting you should say what the documentary was about why you decided to watch it what you learnt during the documentary and explain why the TV documentary was particularly interesting अब आप जब notes ले रहे होंगे तो इसमें दिये गए पहले तीन सवालों का एक एक word में answer लेग देंगे for example what the documentary was about it was about cricket why you decided to watch it because I always had been a lover of cricket I love cricket that's why it was informative for me what you learnt during the documentary I learnt new different new techniques about betting cricket में betting के ओपर वो video थी वो documentary थी वो मेंने देखिया और मुझे बेटिंग स्टाइल और अच्छे बेट्समें की क्या खुबियां होती हैं उनकी टेक्नीक क्या होती हैं तो उसके बारे में मुझे बहुत कुछ जानने का मौका मिला ये एक एक लाइन के answer होंगे आपके जब आप स्टाइट लेंगे तो ये एक एक answer अच्छा स्टूडेंट्स जिनके बैंड्स नहीं आते वो इन में से कोई एक miss कर जाते हैं तो आप बैंड लूस करेंगे इनका answer देना लाजमी है जो आपको maximum margin होता है आईल्स के क्यू कार्ड में बोलने का वो लास्ट क्वेस् यहां पर आप जितना मर्जी बोलिए पहले तीन क्वेस्टेंस का एक एक लाइन आंसर या एक ही सेंटेंस में तीनों आंसर आ जाएं वो बोल दीजिए ताकि आप बैंड लूस ना करें और explain पर जितना मर्जी लैंधी बोलें तो उसमें आपके अच्छे बैंड आएंगे देखिए अब यह क्यू कार्ड आपके सामने है जब आप क्यू कार्ड के नोट्स लेना शुरू करेंगे तो इन तीन क्वेस्टेंस का एक एक वर्ड में आपने आंसर लिख लिया और explain वले portion में चंद अच्छे अलफाज लिख लिजिए अच्छे expressions लिख लिजिए जिससे आपके bands आएंगे हमारी एक और वीडियो भी मौझूद है जिसमें आइल्स की बैंड डिस्क्रिप्टर के ओपर क्या आपका examiner क्या चाहरा है वो वीडियो भी आप जरूर देखिए आइल्स के टिप्स के ओपर आइल्स की स्पिकिंग की टिप्स के ओपर भी एक वीडियो म और vocabulary, appropriate words, uncommon words, lexical resource उसको भी लिख लीजिए दो चीजी होगी अब इनको बार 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 बोल के explain कीजिए उसकी practice कर लीजिए जब आप बहुत अच्छी aq card की practice कर चुके हों तो एक कोई भी recording device लीजिए audio recording device वो आपका mobile हो सकता है उसको सामने रखिए उसकी recording on कीजिए और आपने इसके उपर चार मिनिट की recording करनी है जब आप चार मिनिट की recording करेंगे आपकी बहुत अच्छी practice हो जाएगी तो चार मिनिट की recording कर लीजिए अब उस recording को सुनिए डफिनिटली आपको खुद ही पता चल जाएगा आपने उसमें कौन सी गलतिया की है आपने कोई question miss तो नहीं गए अगर यह सब कुछ आपने नहीं किया तो वो आपकी fit audio है उसको बार बार प्रैक्टिस कीजिए different cue cards ले लीजिए उनको बार बार प्रैक्टिस की लीजिए हमारे हमारी website की उपर IELTS की जितनी books है 12 books available है market में Cambridge की उनमें जितने speaking test हैं उनके उपर prepared cue cards पड़े हुए आपको बहुत ज्यादा महिनत नहीं करनी पड़ेगे आप वहां से उठा लीजिए आपको उसमें बहुत सारी help मिलेगी मुझे अमीद है आप इन tips को जरूर फॉलो करेंगे एक दफ़ा इन tips को फॉलो करके अपनी recordings करना शुरू कीजिए cue card की तो आपके बहुत जल्दी improvement आ कर रहे हैं उन पर भेज दीजिए हम उसके analysis करके आपको बताएंगे कितने bands ले सकते हैं आप कहा mistakes कर रहे हैं और आप इनको कैसे improve कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको please like कीजिएगा इसको share भी कीजिएगा उन दोस्तों के साथ जो IELTS के exam में हो रहे हैं और उनको इसकी जरूरत है ताके वो भी अपने अच्छे band score कर सके इसके अलवा अगर आपने हमारे YouTube चैनल को subscribe किया है तो बहुत अच्छी बात है नहीं किया तो अभी कर लीजिए और बेल का बटन आप दबाना मत भूलिएगा और अपने दोस्तों के साथ share भी क problem आ रहा है तो हम one by one उन तमाम issues को address करेंगे लेकिन सबसे important बात यह है कि आप मेरी दी गई टिप्स को एक दफ़ा फॉलो जरूर करें और फॉलो करके उसके results मेरे साथ share करें अगर आपको मजीद कोई दिक्कत आ रही है बहुत सारी टिप्स हैं बड़ी असानी के साथ आप आइल्स की speaking में 9 बैंड ले सकते हैं तरीका कार मुझूद है जो भी शुआरो जरूर शेर कीजएगा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया मेरे धेर सारी दौएं आपके बहुत अच्छे बैंड्स के लिए और कामियाभी के लिए थैंक यू सो मुच